Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 12.2 से क्वेश्चन नंबर सेवन करेंगे। A kite in the shape of a square with a diagonal 32 centimetre. एक काइट है जो कि स्क्वायर की शेप की है और इसका जो डायगोनल है वो 32 सेंटीमीटर का है। एंड एन आइसोस्केलस ट्रायंगल, और एक आइसोस्केलस ट्रायंगल भी है इस काइट में, ऑफ बेस 8 सेंटीमीटर, जिसका बेस 8 सेंटीमीटर है, एंड साइड 6 सेंटीमीटर ईच, और वो जो आइसोस्केलस ट्रायंगल है उसकी जो बाकी दो इक्वल साइड्स है वो 6 सेंटीमीटर की है। Is to be made of three different shades as shown in figure. Figure में आप देख रहे हैं कि काइट में वन टू थ्री डला हुआ है। यहाँ पे ये अलग-अलग शेड्स हैं जिनसे काइट बनाई गई है। How much paper of each shade has been used in it. तो आपको ये बताना है कि ये जो नंबर डले हुए हैं, ये जो तीन तरह की शेड्स हैं, इन शेड्स में जब आप काइट बनाएंगे तो कितना कितना पेपर यूज होगा। तो बेसिकली करना ये है कि शेड वन का एरिया निकालना है, शेड टू का एरिया निकालना है और शेड थ्री का एरिया निकालना है। अब क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। हमें ये दे रखा है कि जो ये ऊपर का पार्ट है ना, ये स्क्वायर है और स्क्वायर का डायगोनल दे रखा है। अब स्क्वायर के जो डायगोनल्स होते हैं ना, वो बराबर होते हैं, यानी ये 32 है ना, तो दूसरा वाला डायगोनल भी इसका 32 सेंटीमीटर ही होगा। अब एक स्क्वायर जो है ना, वो रोम्बस भी होता है, क्योंकि स्क्वायर के अंदर रोम्बस की सारी प्रॉपर्टीज होती हैं। तो यहां हम ये करेंगे कि पहले इस स्क्वायर का पूरे का ही एरिया निकाल लेंगे और उस पूरे का एरिया जब हम हाफ कर देंगे तो नंबर वन का एरिया निकल जाएगा, नंबर टू का एरिया निकल जाएगा, क्योंकि ये दोनों आपस में बराबर होंगे। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये लिखना है आपको कि a square is a rhombus. Rhombus लेकर मैं इसलिए चल रहा हूं क्योंकि मैं यहां पर रोम्बस का फॉर्मूला लगाऊंगा। A square is a rhombus with equal diagonals, इसके डायगोनल्स बराबर होते हैं। तो एरिया ऑफ रोम्बस होता है half diagonal one into diagonal two. तो एरिया ऑफ रोम्बस इतना होता है, तो एरिया ऑफ स्क्वायर भी यही होगा। तो देयरफॉर एरिया ऑफ स्क्वायर ये भी half into diagonal one into diagonal two होगा। अब यहां पर जो दोनों डायगोनल्स हैं वो बराबर होंगे, तो मैं हाफ डायगोनल वन भी मेरा 32 है, डायगोनल टू भी मेरा 32 है। सॉल्व करते हैं तो ये हाफ 32 से कट गया, टू से डिवाइड किया वन, ये 16 आ गया। यहाँ 16 को 32 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू आएगी 512 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ये जो 512 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ये पूरे स्क्वायर का एरिया आ गया है। और स्क्वायर में जो डायगोनल होता है ना, वो उसको दो इक्वल ट्रायंगल्स में डिवाइड कर देता है। तो पेपर वन का जो एरिया होगा, paper needed for shade one, ये इस पूरे का स्क्वायर का हाफ हो जाएगा, यानी हाफ ऑफ 512 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये वैल्यू आ गई है डिवाइड कर कर 256 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो शेड वन में इतना पेपर लगेगा। इसी तरह से paper needed for shade second, second में भी इतना ही लगेगा, तो हाफ इंटू 512 सेंटीमीटर स्क्वायर यानी 256 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो फर्स्ट और सेकंड का हमने निकाल लिया। अब आते हैं थर्ड ट्रायंगल के ऊपर। ये एक आइसोस्केलेस ट्रायंगल है, इसकी दो साइड सिक्स सिक्स की है और एक एट की है। तो इसका एरिया हम निकालेंगे अपने Heron's Formula से। तो इन ट्रायंगल थ्री Heron's Formula में मैं ए ले लेता हूँ सिक्स को और बी ले लेता हूँ सिक्स को और सी ले लेता हूँ इसकी एट सेंटीमीटर वाली साइड को। ये मेरे ए बी सी हो गए। और Heron's Formula होता है area of triangle third. Heron's Formula होता है अंडर रूट में S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। यहाँ पर ए बी सी मेरी साइड्स हैं और एस होता है ट्रायंगल का सेमी पेरीमीटर। तो सेमी पेरीमीटर निकाल लेते हैं। सेमी पेरीमीटर होता है तीनों साइड का सम, ये तो पेरीमीटर हो गया, इसका हाफ कर देंगे तो ये सेमी हो जाएगा। Six plus six plus eight by two, ये ऊपर हो गया ट्वेंटी बाय टू यानी कि टेन सेंटीमीटर। तो एस मेरा टेन आ गया। फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करते हैं, टेन एस माइनस ए यानी ten minus six, S minus B यानी ten minus six, S minus C यानी टेन माइनस एट। फर्दर इसे सॉल्व करते हैं तो टेन का टेन ही रहेगा, टेन में से सिक्स गया तो फोर आया, टेन में से सिक्स गया तो फोर आया, टेन में से एट गया तो टू आया। अब मैं करूंगा इसके प्राइम फैक्टर्स। टेन के प्राइम फैक्टर्स होते हैं टू फाइव ज़ा टेन, तो टू इंटू फाइव लिख देंगे। फोर के प्राइम फैक्टर्स होते हैं टू इंटू टू, फोर के प्राइम फैक्टर होते हैं टू इंटू टू, और टू खुद ही एक प्राइम नंबर है तो ये टू ही हो गया। अब जब इसका स्क्वायर रूट निकालते हैं तो दो चीज़ का एक बाहर निकलता है। तो यहाँ मैं देख रहा हूँ ये एक टू है, ये एक टू है, तो इनमें से एक टू बाहर आ गया, ये दो हो गए, इनमें से एक बाहर आ गया, ये दो हो गए, इनमें से एक बाहर आ गया, ये फाइव अंदर बच गया, इसका पेयर नहीं बन रहा ना, तो ये अंडर रूट में ही रहेगा। सॉल्व करते हैं, बाहर बाहर आ गया एट और ये रूट फाइव।
अब इस रूट फाइव की आपको वैल्यू निकालनी है तो रूट फाइव का वैल्यू निकालने के लिए आप डिवीजन मेथड का यूज करेंगे। देखिए रूट फाइव जो है इसका फाइव का हम स्क्वायर रूट निकालेंगे डिवीजन मेथड से। तो फाइव अकेला नंबर है, पॉइंट लगा के मैं इसके इसमें तीन पेयर और बना लूंगा जीरो के, क्योंकि पॉइंट के बाद कम से कम मैं तीन नंबर तक इसको सॉल्व करूंगा। तो स्क्वायर रूट निकालने के लिए डिवीजन मेथड में आपको इसके नीचे एक स्क्वायर नंबर लिखना है। तो मैं देख रहा हूं कि वन वन ज़ार वन हो गया, टू टू ज़ार फोर हो गया, थ्री थ्री ज़ार नाइन हो गया, तो नाइन तो बड़ा है, तो टू टू ज़ार पे बात जाएगी। टू टू ज़ार हो गया फोर, माइनस किया वन आया। अब यहां पूरा सेट उतरता है तो दोनों जीरो उतर जाएंगे। अब यहां पर टू में टू ही जोड़ना है तो ये फोर आ गया। अब यहां पर एक नंबर लेना है और मुझे यहां लेना है, ये बिल्कुल सेम नंबर होने चाहिए। नंबर ऐसा आए जो हंड्रेड या इससे छोटा आए, तो मेरी बात टू पे बन रही है। अगर मैं यहां टू लेता हूं तो फोर्टी टू बनेगा और फिर फोर्टी टू को टू से ही मल्टीप्लाई करना है तो ये एट्टी फोर आ जाएगा। इसे माइनस करेंगे तो ये सिक्सटीन आ गया। अब पूरा सेट उतारना है ऊपर से तो ये दो जीरो उतार दिए। अब यहां पर क्या है कि इसके अंदर वंस में वंस ही जोड़ना है, ये 42 है ना, तो इसके वंस यानी कि ये जो टू है इसमें टू जोड़ना है तो ये 44 हो जाएगा। अब यहां पर और यहां पर मुझे सेम नंबर लेना है ताकि मेरा 1600 या इससे छोटा आ जाए। तो मेरी बात बन रही है यहां थ्री पर। 443 को मैं थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये वैल्यू 1329 आएगी। इसे माइनस करता हूं तो ये 271 आ जाएगा। ऊपर से फिर अगला पेयर उतारता हूं तो ये दो जीरो हो गए। अब यहां पे क्या करना है कि थ्री में थ्री जोड़ना है, 443 है, थ्री जोड़ देंगे तो 446 हो जाएगा। और यहां पर और यहां पर मुझे एक सेम नंबर लेना है ताकि 27,100 इससे छोटा नंबर आए। तो मेरी बात बन रही है यहां पर सिक्स पे, तो 4466 को मैं सिक्स से जब मल्टीप्लाई करूंगा तो ये वैल्यू आएगी 26,796। बस पॉइंट के बाद आप तीन नंबर तक ही लें, क्योंकि तीन नंबर को फिर पीछे के दो नंबर को आप राउंड ऑफ कर लेंगे। इसके बाद क्वेश्चन यहां से करेंगे। यहां तो मेरा ये एट है और रूट फाइव की वैल्यू मैंने निकाल ली है two point two three six। अब एट मल्टीप्लाई, यहां क्या करूंगा मैं, पीछे के ये जो दो नंबर है ना थ्री सिक्स, इनको राउंड ऑफ करूंगा। तो थ्री सिक्स यानी कि थर्टी सिक्स, इन्हें जब नियरेस्ट टेन करता हूं तो ये फोर्टी के पास है, तो मैं यहां थ्री सिक्स की जगह फोर जीरो लिख सकता हूं। अब टू पॉइंट टू फोर जीरो, अब इसका जब प्रोडक्ट करते हैं तो इसका जो प्रोडक्ट आएगा ये वैल्यू आ जाएगी आपकी 17.920 सेंटीमीटर स्क्वायर। और पॉइंट के बाद नंबर की वैल्यू होती है, जीरो की नहीं होती है, तो आप ये भी लिख सकते हैं 17.92 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपके इस ट्रायंगल का एरिया आ गया है। और ये क्या है, ये शेड थ्री है ना, तो यहां पर आंसर लिख दीजिए, paper required for shade third is equal to 17.92 centimetre square. Question खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।